नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EKAAKSH TUTORIALS पर। मैं हूं गौरव। दोस्तों, इस वीडियो में हम UP VIDHAN SABHA SACHIVALAYA के द्वारा जो विभिन्न पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और जिसका कि प्री एग्ज़ाम 24 जनवरी 2021 को होना प्रस्तावित है, तो इस एग्ज़ाम के लिए जो रणनीति है बाकी बचे हुए शेष दिनों की, क्योंकि एग्ज़ाम में अब ज़्यादा समय शेष नहीं है, केवल 14 दिन ही बचे हैं, 14 डेज़ लगभग, तो उसमें क्या रणनीति हम अपनाएं जिससे कि एग्ज़ाम में ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें और सेफ जोन में हम रह सकें और प्री एग्ज़ाम में पास होकर मेन एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई कर सकें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले कि शुरू करें वीडियो को, आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर कीजिए और EKAAKSH TUTORIALS channel को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल पर प्लेलिस्ट के माध्यम से वीडियोस उपलब्ध हैं, history के, general studies के, current affairs के और वन लाइनर टेस्ट के। वन लाइनर टेस्ट में ऑप्शंस नहीं होते हैं क्वेश्चन में आंसर के, और आप को जो है ये उस वीडियो के माध्यम से आपको ये पता चलता है कि आपकी वास्तविक तैयारी कैसी है। ठीक है, एग्ज़ाम में तो आपको बहुविकल्पीय प्रश्न ही मिलेंगे, लेकिन हम जो चैनल पर वन लाइनर टेस्ट आपके वीडियो आपको देते हैं उसमें ऑप्शंस नहीं होते। ठीक है फ्रेंड्स, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, आप जानते हैं कि विधानसभा सचिवालय द्वारा, उत्तर प्रदेश विधानसभा सचिवालय द्वारा आर ओ, ए आर ओ, अपर निजी सचिव और अन्य कुछ पद हैं जिनके लिए विज्ञापन जारी किया गया था। ठीक है, और अब ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ चुका है और एग्ज़ाम डेट आपको पता ही है, 24 जनवरी 2021। ठीक है, ये प्री एग्ज़ाम की डेट है। किसकी? प्री एग्ज़ाम की। ठीक है, अब देखते हैं हम कि क्या strategy हम अपनाएं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा एग्ज़ाम में स्कोर कर सकें। ठीक है, कितने दिन बचे हैं एग्ज़ाम में? 14 डेज, 14 डेज लेफ्ट। ज़्यादा समय नहीं दिया गया है एग्ज़ाम के लिए। ठीक है, क्योंकि 12 जनवरी तो आखिरी डेट बढ़ाकर 12 जनवरी कर दी गई अप्लाई करने की, और लगभग उसके 12 दिन बाद ही अब एग्ज़ाम है। ठीक है, आज से हम आ, काउंट करें अगर तो लगभग 14 दिन का समय शेष है। ठीक है, देखिए दोस्तों, आपको पता है कि जीएस और हिंदी दो पार्ट में पेपर होगा, अर्थात 50 क्वेश्चन जीएस के और 50 क्वेश्चन हिंदी के पूछे जाएंगे। अब ये हम नहीं जानते कि जीएस में किस टॉपिक से कितने प्रश्न पूछेंगे, ठीक है। हिंदी में तो पता है 5 टॉपिक हैं, ठीक है, उन्हीं 5 टॉपिक से 10-10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पर्यायवाची, विलोम शब्द, तत्सम तद्भव, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, बाकी बचे हुए 14 डेज में जीएस में फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा आप पहले रिवाइज कर लीजिए। फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस हम कह सकते हैं कि स्टैटिक जीके, ओके। आप जानते हैं कि सिलेबस में जितने भी टॉपिक हैं आपको पता ही है वो, और थोड़ा-थोड़ा आपको रोज़ समय देना है सभी टॉपिक के लिए रिवाइज़ करने के लिए। यदि हिंदी आपको अच्छी तरह से आती है, आपको लगता है इसको कम समय देना है रिवाइज़ करने के लिए, तो जीएस को आप ज़्यादा समय दें, ठीक है। तो ज-, अ, history है, ज्योग्राफी है सिलेबस में, ओके, अ, इंडियन पॉलिटी है, साइंस, current affairs, ठीक है, और अन्य टॉपिक भी हैं, ठीक है। तो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन या स्टैटिक जीके हम कह सकते हैं, ये विशेष रूप से history और ज्योग्राफी, ये इनका सिलेबस काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। आप जिस किसी भी बुक से पढ़ रहे हो, पिछले वर्षों में जो आए हुए, अ, कुछ एग्ज़ाम्स हैं, जैसे आर ओ आर ओ और अन्य परीक्षाएं हैं मान लीजिए कोई भी, उनमें आए हुए जो पिछले वर्षों के क्वेश्चंस हैं किसी भी एग्ज़ाम के history ज्योग्राफी के, उनको आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ कीजिए, क्योंकि समय एग्ज़ाम में कम है। और history ज्योग्राफी के विशेष रूप से फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, किस, अ, समाचार पत्र के संपादक कौन थे, कौन सी घटना कब घटी, मुगल काल सल्तनत काल, अ, से संबंधित प्रमुख घटनाएं, मुख्य जो शासक हैं रहे हैं उस समय के, उनसे संबंधित प्रमुख घटनाएं, ठीक है। इसी तरह ज्योग्राफी में कौन सा ज्वालामुखी कहाँ स्थित है, अ, पर्वत, अ, शिखर कौन सा कहाँ है, सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है, इस तरह के प्रश्न एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, कि इस तरह के जो क्वेश्चन है वो फैक्ट बेस्ड स्टैटिक जीके वो आप पहले उनको याद कर लीजिए। इंडियन पॉलिटी में प्रमुख संविधान संशोधन, मौलिक अधिकार, मूल कर्तव्य, भारतीय संविधान के भाग, अनुच्छेद, प्रमुख जो अनुसूचियां हैं प्रमुख, उन सबको आप याद कर लीजिए। इसी तरह current affair 2020, current affair से ज़रूर 5 से 6 प्रश्न पूछे जा सकते हैं, संभावना ऐसा ऐसी संभावना होती है कि current affairs से किसी भी एग्ज़ाम में, ठीक है, current affairs से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाएं, ऐसी संभावना होती है। आजकल अधिकांशतः current affairs से ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसलिए जो है current affairs दो जनवरी 2020 से दिसंबर 2020 तक का जरूर याद कर लीजिए। और इसके बाद यूपी से संबंधित जो प्रमुख यूपी जी के आप कह सकते हैं, ठीक है, उससे संबंधित प्रश्न, जैसे कौन सा उत्तर प्रदेश में प्रमुख संस्थान है जो वो कहाँ अवस्थित हैं, ठीक है, और उत्तर प्रदेश की भौगोलिक स्थिति, जनगणना से संबंधित जो आंकड़े हैं उत्तर प्रदेश से संबंधित वो याद कर लीजिए, ज़रूर रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। तो इस तरह से आप यदि जो समय कम है, 14 डेज़ का चूँकि समय है, तो इस तरह से यदि आप तैयारी करेंगे तो हो सकता है कि एग्ज़ाम में स्कोर अच्छा आ सके। अब जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता, एग्ज़ाम पेपर का डिफ़िकल्टी लेवल पता नहीं होगा, तो कुछ नहीं कह सकते हम कि कितने नंबर सेफ होंगे। लेकिन यह है कि कम से कम कोशिश कीजिए कि 100 क्वेश्चन है तो 100 में से आप 100 क्वेश्चन करके आएँ, कोशिश कीजिए कि 100 से 100 में 100 कर सकें आप। और यदि <clears throat> सेफ स्कोर में रहने के लिए उत्तर प्रदेश विधान परिषद सचिवालय के प्री एग्ज़ाम का जिस तरह ऑफिशियल कट ऑफ हमने देखा है, जो जारी किया गया था ऑफिशियल ऑफिशियल कट ऑफ, तो उसको देखते हुए जो है कोशिश ये रहनी चाहिए कि कम से कम हमारे 100 में से 85 या 85 से ज़्यादा हम जो है स्कोर कर सकें, जिससे कि हम मेंस एग्ज़ाम के लिए क्वालिफाई हो सकें। ठीक है फ्रेंड्स, तो यह कुछ महत्वपूर्ण बातें थी जो डिस्कस करनी थी। कम समय में एग्ज़ाम में ज़्यादा समय नहीं मिला है, है रह गया है, तो उसके लिए इस तरह से आप तैयारी करें और जितने सिलेबस की टॉपिक है थोड़ा-थोड़ा समय सभी को दें। current affairs के लिए रोज़ डेढ़ से दो घंटे का अलग से समय दें और चैनल पर ekaaksh tutorials पर जो वीडियोज़ उपलब्ध हैं उनका आप लाभ उठाएं, उनसे प्रैक्टिस करें। current affairs, general studies और वन लाइनर जो टेस्ट है उसके माध्यम से। ठीक है फ्रेंड्स, तो ekaaksh tutorials को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।